Hello friend, welcome to my YouTube channel X notes. आज का ये वीडियो ये है जॉन लॉक का सामाजिक समझौता सिद्धांत। लॉक की सामाजिक सॉरी लॉक की राजनीतिक विचारधारा में सर्वप्रथम स्थान उसके सामाजिक समझौता सिद्धांत का है, जिसका वर्णन उसने विभिन्न चरणों में किया है। जो लॉक का सामाजिक समझौता सिद्धांत है उसका विभिन्न चरणों में उसने वर्णन किया। फर्स्ट किया मानव स्वभाव की व्याख्या। हॉब्स ने जहां मानव को स्वार्थी, पाशविक और पतित माना है, लॉक ने उसे लॉक ने वहीं उसे क्या माना है, मनुष्य को सहयोगी तथा सामाजिक माना है। लॉक के अनुसार मनुष्य स्वभाव से ही ऐसा सामाजिक प्राणी है जो पारस्परिक सहयोग, प्रेम, दया और सद्भावना के आधार पर दूसरे व्यक्तियों के साथ संबंध रखते हुए अपना जीवन व्यतीत करता है। हॉब्स ने मानव स्वभाव को क्या माना है, मानव मनुष्य को हॉब्स ने स्वार्थी, पार्श्विक और पतित माना है, जबकि लॉक ने जॉन लॉक ने क्या माना है, सहयोगी और सामाजिक माना है। लॉक के अनुसार क्या था कि मानव स्वभाव से ही क्या है, सामाजिक प्राणी है जो पारस्परिक सहयोग, प्रेम, दया और सद्भावना के आधार पर दूसरे व्यक्तियों के साथ संबंध रखते हुए अपना जीवन व्यतीत करता है। प्राकृतिक अवस्था। हॉब्स ने मनुष्य को घोर स्वार्थी बतलाया है तथा तथा प्राकृतिक अवस्था को तद तदनुसार सतत संघर्ष और युद्ध की दशा माना था, परंतु लॉक ने मनुष्य को स्वभावतः परोपकारी, दयालु, सहयोगी व समाजप्रिय माना है। उसी के अनुसार प्राकृतिक अवस्था की कल्पना भी इसी प्रकार की है, जिसमें मनुष्य पारस्परिक युद्ध की अवस्था में न रहकर पारस्परिक सहयोग की अवस्था में रहते हैं। प्राकृतिक अवस्था में हॉब्स ने मनुष्य को क्या मन फर्स्ट तो हॉब्स ने मनुष्य को घोर स्वार्थी बतलाया था तथा उसने ये कहा था हॉब्स ने कि मनुष्य क्या है, जो प्राकृतिक अवस्था थी वो सतत संघर्ष और युद्ध की दशा थी उस समय, जबकि लॉक ने मनुष्य को क्या परोपकारी और दयालु, सहयोगी और समाजप्रिय माना था। उसी के अनुसार प्राकृतिक अवस्था क्या थी, उसकी कल्पना जो प्राकृतिक अवस्था में थी जिसमें मनुष्य पारस्परिक युद्ध की अवस्था न रहकर पारस्परिक सहयोग की अवस्था में रहते थे जॉन लॉक के अनुसार। और हॉब्स ने माना था कि संघर्ष की अवस्था और इसने पारस्परिक सहयोग की अवस्था। लॉक की प्राकृतिक लॉक जॉन लॉक की प्राकृतिक अवस्था की कई विशेषताएं। प्रथम तो ये कहा कि प्राकृतिक अवस्था में सभी मनुष्य समान है, क्योंकि सभी सृष्टि सभी सृष्टि के एक ही स्तर और एक सब एक ही सर्वशक्तिमान और अनंत बुद्धि संपन्न सृष्टा की कृत्य हैं। फर्स्ट तो ये माना था जो उसने कई विशेषताएं बताई थी लॉक की। फर्स्ट विशेषता है कि प्राकृतिक अवस्था में मनुष्य सभी मनुष्य समान है, क्योंकि सभी सृष्टि के, के एक ही क्या है स्तर और एक ही सर्वशक्तिमान और अनंत बुद्धि संपन्न की सृष्टा कृत्य है। द्वितीय माना था द्वितीय प्राकृतिक अवस्था शांति और पारस्परिक सद्भावना पर आधारित होने के कारण सभी व्यक्ति समान और स्वतंत्र माने जा, जाते हैं। कोई कि, किसी को हानि पहुंचाने का प्रयत्न नहीं करता। सब समान रूप से प्राकृतिक समाज के लाभों को प्राप्त करते हैं और कोई किसी के अधीन नहीं होता है। तृतीय ये माना था कि प्राकृतिक अवस्था में लोग पूर्णतः समान और स्वतंत्र होते हैं, किंतु ये स्वतंत्रता स्वेच्छाकारी स्वेच्छाकारिता नहीं है, क्योंकि प्राकृतिक अवस्था का कोई का नियंत्रण प्राकृतिक नियमों के द्वारा होता है। बुद्धि पर आधारित नैतिक नियम ही प्राकृतिक नियम है। तो इस ये उसकी प्राकृतिक अवस्था की विशेषताएं लॉक की।
लॉक ने के मतानुसार प्राकृतिक अवस्था में तीन अधिकार प्राप्त थे। लॉक ने कहा था कि जो प्राकृतिक अवस्था थी उसमें मनुष्य के तीन अधिकार थे। एक तो हो गया जीवन का अधिकार, दूसरा स्वतंत्रता का अधिकार, तीसरा संपत्ति का अधिकार। फ़र्स्ट हो गया जीवन का अधिकार। लॉ के अनुसार आत्मसंरक्षण मनुष्य की सबसे प्रबल आकांक्षा है। उसकी सभी क्रियाओं का प्रधान प्रेरक तत्व है। इसी उद्देश्य की पूर्ति के लिए पूर्ति के लिए किए जाने वाले बुद्धि संगत कार्य मनुष्य का विवेक विशेषाधिकार है। जो जीवन का अधिकार है उसको लॉक ने क्या कहा था? आत्मसंरक्षण मनुष्य की सबसे प्रबल आकांक्षा है तथा आत्मसंरक्षण क्या होती है? मनुष्य की सबसे प्रबल आकांक्षा होती है। उसकी सब क्रियाओं का प्रधान प्रेरक तत्व है। उसकी सब क्रियाओं का प्रधान प्रेरक तत्व आत्मसंरक्षण है। इस उद्देश्य की पूर्ति के लिए किए जाने वाले बुद्धि संगत कार्य मनुष्य के क्या है? विशेष अधिकार। दूसरा हो गया उसका जो प्राकृतिक अवस्था में दूसरा अधिकार था, स्वतंत्रता का अधिकार। लॉक के अनुसार स्वतंत्रता के, स्वतंत्रता का अर्थ स्वेच्छाकारिता नहीं, लॉक के शब्दों में। अपनी इच्छा के अनुसार कार्य करना तथा किसी की इच्छा के अनुसार कार्य करने को बाध्य न होना प्राकृतिक अवस्था की स्वतंत्रता है, जबकि प्राकृतिक नियमों के द्वारा स्थापित नैतिक व्यवस्था के अनुसार कार्य करना ही स्वतंत्रता है अथवा प्रत्येक व्यक्ति को नैतिक सीमाओं में रहते हुए अपनी स्वतंत्रता का, के उपभोग का प्राकृतिक अधिकार है। लॉ के अनुसार क्या था कि स्वतंत्रता का अर्थ स्वेच्छाकारिता नहीं लॉ के शब्दों में उसने शब्दों में अपनी इच्छा के अनुसार कार्य करना तथा किसी की इच्छा के अनुसार कार्य करने के लिए बाध्य न होना, अपनी इच्छा के अनुसार कार्य करना और किसी अन्य की इच्छा के अनुसार कार्य करने को बाध्य न होना प्राकृतिक अवस्था की स्वतंत्रता है ये। जबकि प्राकृतिक नियमों के द्वारा स्थापित नैतिक व्यवस्था के अनुसार कार्य करना ही स्वतंत्रता है। प्राकृतिक नियमों के के द्वारा स्थापित नैतिक व्यवस्था के अनुसार कार्य करना ही स्वतंत्रता है। अर्थात प्रत्येक व्यक्ति को नैतिक सीमाओं के में रहते हुए अपनी स्वतंत्रता के उपभोग का प्राकृतिक अधिकार है। तीसरा हो गया संपत्ति का अधिकार। लॉ के अनुसार संपत्ति का अधिकार एक महत्वपूर्ण अधिकार है। इसमें जीवन और स्वतंत्रता के अधिकार भी सम्मिलित हैं। लॉ के अनुसार जिस चीज़ को मनुष्य ने अपने शारीरिक श्रम द्वारा प्राप्त किया है उस पर उसका प्राकृतिक अधिकार है। उसने बताया कि ईश्वर ने भूमि और उसकी उसकी सभी वस्तुएँ सभी वस्तुएँ सब व्यक्तियों को सामूहिक रूप से प्रदान की है। व्यक्ति का शरीर ही उसके पास ऐसी संपत्ति है जिस पर उसका एकमात्र अधिकार है। जबकि जब व्यक्ति अपने शारीरिक श्रम को ईश्वर प्रदत्त सामूहिक वस्तुओं के साथ मिश्रित करता है तो वह उन्हें अपनी व्यक्तिगत संपत्ति बना देता है। इस संपत्ति के अधिकार में ही कहा था जॉन लॉक ने कि संपत्ति का अधिकार एक महत्वपूर्ण अधिकार है। इसमें जीवन और स्वतंत्रता के अधिकार भी सम्मिलित हैं। संपत्ति के अधिकार में लॉ के अनुसार क्या था कि जिस चीज़ को मनुष्य अपने शारीरिक श्रम द्वारा प्राप्त करता है उसका उसका उस पर जिस चीज़ को मनुष्य क्या करता है अपने शारीरिक श्रम द्वारा प्राप्त करता है उस पर उसका प्राकृतिक अधिकार है। उससे उसने बताया कि ईश्वर ने भूमि और उस उसकी सभी वस्तुएँ सब व्यक्तियों को सामूहिक रूप से प्रदान की है। व्यक्ति को का शरीर ही उसके पास क्या है, एक ऐसी संपत्ति है जिसका उस, उसका जिस पर उसका एकमात्र अधिकार है शरीर पर। जब व्यक्ति अपने शारीरिक श्रम को ईश्वर प्रदत्त सामूहिक वस्तुओं के साथ मिश्रित करता है तो वह उन्हें अपनी व्यक्तिगत संपत्ति बना देता है। दूसरा हो गया प्राकृतिक अवस्था की असुविधाएँ भी हैं। प्राकृतिक अवस्था के स्वर्णिम चित्रण के बावजूद लॉक के अनुसार तीन घटनाएँ भी हैं प्राकृतिक अवस्था में। प्राकृतिक अवस्था की एक कठिनाई है कि उसमें एक ऐसी निश्चित प्रकट एवं सर्वसम्मति विधि नहीं होती जिसके द्वारा उचित और अनुचित मतभेदों का निर्णय हो सके। एक तो हो गया प्राकृतिक अवस्था में कठिनाई की है कि एक निश्चित प्रकट एवं सर्वसम्मत विधि मतलब कानून नहीं होता है जिसमें, जिसके द्वारा क्या होता है, उचित और अनुचित तथा मतभेदों का निर्णय हो सके, ऐसा कोई सर्वसम्मत विधि नहीं है। प्राकृतिक नियम को तथा इनके अनुरूप निर्णय को निर्णय को क्रियान्वित करने के लिए प्राकृतिक अवस्था में कोई साधन या संस्था नहीं है। इसमें सब व्यक्तियों को न्याय करने और दंड देने का अधिकार है होता अर्थात दंड देने वाली कोई निष्पक्ष सत्ता नहीं है प्राकृतिक अवस्था में। प्राकृतिक अवस्था की उपरोक्त तीन असुविधाओं को दूर करने की दृष्टि से मनुष्यों को ने एक सामाजिक समझौते या संविदा या संविदा द्वारा राज्य का निर्माण किया। इस संबंध में यह स्मरणीय है कि लॉ के अनुसार राजसत्ता की स्थापना मनुष्यों के पारस्परिक भय के भय से छुटकारा पाने के उद्देश्य से नहीं होती, वरन प्राकृतिक अवस्था में रहने की कुछ घटनाएँ के निवारण के उद्देश्य से होती है। प्राकृतिक अवस्था के जो की उपरोक्त जो तीन असुविधाओं को दूर करने के लिए मनुष्य ने क्या किया, एक सामाजिक समझौते को द्वारा राज्य का निर्माण किया। इन संबंध में यह ये स्मरणीय है कि लॉ के अनुसार राजसत्ता की स्थापना मनुष्य के पारस्परिक भय से छुटकारा पाने के उद्देश्य से नहीं, वरन प्राकृतिक अवस्था में रहने वाले कुछ कठिनाइयों के निवारण के उद्देश्य से हुई है। Then हो गया सामाजिक समझौते द्वारा राज्य की उत्पत्ति। प्राकृतिक अवस्था की उपयुक्त असुविधाओं को दूर करने के लिए लॉ के मतानुसार क्या था कि मनुष्यों ने एक समझौता किया है। जो प्राकृतिक अवस्था की जो असुविधाएँ थी उनको दूर करने के लिए लॉक ने क्या किया, लॉक के अनुसार क्या था कि मनुष्य ने एक समझौता किया है। सब मनुष्यों के समाज समान होने के कारण यह समाज के सब मनुष्यों का सब मनुष्यों के साथ किया जाने वाला एक अनुबंध था, अतएव इसे समा, सामाजिक अनुबंध कहते हैं। इसमें सभी व्यक्तियों ने भाग लिया था। इसमें प्रत्येक व्यक्ति ने अपने केवल प्राकृतिक कानून को लागू करने का तथा उसका उल्लंघन के लिए दंड देने का अधिकार सारे समाज को अर्पित कर दिया। शेष सभी प्राकृतिक अधिकार व्यक्ति के जो प्राकृतिक अवस्था में थे वह उसने प्रदान की। इस तरह शक्ति समाज को प्रदान की गई वह सीमित थी। इस संविधा ने सिविल समाज उत्पन्न हुआ। इस संविदा से क्या हुआ, सिविल समाज उत्पन्न हुआ और यह प्राथमिक संविदा इसके उपरांत एक दूसरे गौण संविदा के माध्यम से शासन की स्थापना हुई। शासन की स्थापना एक साधन के रूप में की गई जिसकी जिससे समाज के उद्देश्यों की पूर्ति हो सके। मनुष्य के द्वारा प्राकृतिक अधिकारों को कार्य रूप देने के लिए आ, इन कानून को दंड व भय के कार्यान्वित कार्यान्वित करने के लिए शासन की स्थापना की। लॉक ने जिन दो संविधाओं की चर्चा की, उसमें पहली संविदा द्वारा समझौते या संविदा या संविदा या समझौते द्वारा नागरिक समाज की तथा दूसरी सर, दूसरी द्वारा सरकार की स्थापना होती है। अर्थात पहली संविदा जनता के बीच हुई और दूसरी एक और समूची जनता और दूसरी ओर शासक के बीच हुई। पहले पहले समझौते द्वारा समाज को जो अधिकार व्यक्तियों ने सौंपे, वे समाज द्वारा दूसरा समझौता होने पर सरकार को प्रदान कर दिए गए। सरकारी समझौते में क्योंकि एक सरकार भी एक पक्ष होती है, अतः अपने ऊपर समाज द्वारा कुछ शर्तें लगा दी जाती है, जिनका पालन यदि सरकार नहीं करती तो उसे सम, समाप्त कर नई सरकार का निर्माण किया जा सकता है। इस प्रकार लॉक ने एक सीमित व उत्तरदायी सरकार की कल्पना की थी। जो राज्य की उत्पत्ति के बारे में जो कहा था सामाजिक समझौते द्वारा राज्य की उत्पत्ति, उसने क्या कहा था कि प्राकृतिक अवस्था में कुछ असुविधाएँ थे, उसको दूर करने के लिए मनुष्य ने एक समझौता किया। सब मनुष्यों समान होते हैं, समान होने के कारण यह समाज के सब मनुष्यों पर का सब मनुष्यों के साथ किया जाने वाला अनुबंध है। समाज में सब मनुष्य होते हैं, एक समान होते हैं। तो ये क्या था कि ये समाज के सभी मनुष्यों द्वारा सब मनुष्यों के साथ किया जाने वाले कॉन्ट्रैक्ट था या अनुबंध था। अतएव अतएव इसे सामाजिक अनुबंध, इसे सामाजिक समझौता कहते हैं। इसी इस, इसमें सभी व्यक्तियों ने भाग लिया। इसमें क्या क्या सभी व्यक्तियों ने भाग लिया। इसमें प्रत्येक व्यक्ति ने अपने केवल प्राकृतिक कानून को लागू करने का तथा उसका उल्लंघन करने के लिए दंड देने का अधिकार सारे समाज को अर्पित किया। इसमें क्या था कि प्रत्येक व्यक्ति ने क्या किया, अपने प्राकृतिक कानूनों को लागू करना, जो जीवन का अधिकार था, संपत्ति का अधिकार और स्वतंत्रता का अधिकार था, इसको लागू करने तथा उसका उल्लंघन करने के लिए दंड देने का अधिकार सारे समाज को क्या दिया दिया। शेष प्राकृतिक अधिकार व्यक्ति को के जो प्राकृतिक अवस्था में थे वह उसने प्रदान नहीं किए। जो शेष प्राकृतिक अधिकार थे व्यक्ति के प्राकृतिक अवस्था में उसने प्रदान नहीं किए। इस तरह शक्ति समाज को प्रदान की गई। इस तरह सीमित शक्ति क्या की समाज को प्रदान की गई थी, वो क्या थी, सीमित थी। इस संविदा इस संविदा या जो समझौते से सिविल समाज उत्पन्न हुआ। यह प्राथमिक संविदा थी। यह प्राथमिक संविदा। इसके उपरांत एक दूसरी गौण संविदा के माध्यम से शासन की स्थापना हुई। शासन की स्थापना के साधन के रूप में की गई, जिसे समाज के उद्देश्यों की प्रशासन की स्थापना एक साधन के रूप में की, जिससे क्या हो गया कि समाज के उद्देश्यों की पूर्ति हो सके। मनुष्य के प्राकृतिक अधिकारों को कानूनी रूप देने के लिए तथा इन कानून को दंड व भय से कार्यान्वित करने के लिए शासन की स्थापना हुई। मनुष्य को प्राकृतिक अधिकार को कानूनी रूप देने के लिए तथा उन कानूनों को दंड व भय से कार्यान्वित करने के लिए शासन स्थापित किया गया।
लॉक ने जिन दो संविधानों की संविधान या कॉन्ट्रैक्ट्स की समझौते की चर्चा की, उनमें से पहली संविधा नागरिकों के बीच हुई थी। नागरिक समाज की हुई थी, नागरिक समाज की हुई थी। दूसरी सरकार की दूसरी द्वारा जो दो सुविधाएँ थी, पहले संविदा के द्वारा किसने नागरिक समाज की स्थापना, दूसरी के द्वारा सरकार की स्थापना हुई। पहले अर्थात इसका मतलब ये हो गया, पहली संविदा जनता के बीच हुई थी, सभी जनता के बीच हुई थी। दूसरी एक और तो पूरी जनता थी, दूसरी ओर शासक के बीच हुई थी। दो संविधाएँ हुई थी, एक तो जनता के बीच हुई थी, दूसरी जनता और एक और तो पूरी जनता थी, दूसरी ओर शासक के बीच। पहले समझौते के द्वारा समाज ने जो अधिकार व्यक्ति पहले समझौते द्वारा समाज को जो अधिकार व्यक्तियों ने सोचे सौंपे, वे समाज द्वारा दूसरे समझौता होने पर सरकार को प्रदान किए जाते हैं। सरकारी समझौते में, क्योंकि सरकार भी एक पक्ष होती है, सरकारी समझौते में क्या होता है, पर सरकारी भी पक्ष होती है अथवा उसके ऊपर कुछ शर्तें लगा दी जाती हैं जिसका पालन सरकार नहीं करती है तो उसे समाप्त कर निर्माण दूसरी सरकार का या नई सरकार का निर्माण किया। इस प्रकार से लोग ने सीमित व उत्तरदायी सरकार की कल्पना की थी। लॉक के सामाजिक समझौते की विशेषताएँ। लॉक की कुछ सामाजिक समझौते की विशेषताएँ जो कि निम्न प्रकार हैं। जो समझौता क्या था कि व्यक्तियों की सहमति पर आधारित समझौता क्या था, व्यक्तियों की सहमति पर आधारित होता था। कोई व्यक्ति नवीन समाज में सहमति के बिना प्रवेश नहीं कर, कोई व्यक्ति क्या इस नवीन समाज में सहमति के बिना प्रवेश नहीं कर सकता था। सहमति ही दुनिया में में पहल प्रत्येक वैध सरकार का निर्माण कर सहमति क्या प्रत्येक दुनिया में क्या प्रत्येक वैध सरकार का निर्माण करते हैं। जो व्यक्ति सहमति प्रदान नहीं करते वे प्राकृतिक अवस्था में बने रहते हैं। समुदाय का उन पर उत्तरदायित्व नहीं रहता है। जो क्या करते हैं कि सहमति प्रदान नहीं करते हैं तो वो क्या प्राकृतिक अवस्था में बने रहते हैं, समुदाय पर उनका कोई उत्तरदायित्व नहीं है। यह समझौते एक बार हो जाने पर कभी भी रद्द नहीं हो सकता है। लॉक के अनुसार जिसे इसने इस समझौते को स्वीकार कर लिया है उसे प्राकृतिक दशा में लौट कर जाने का की कभी स्वतंत्रता नहीं है। इसमें क्या है कि एक बार समझौता हो जाने पर रद्द नहीं हो सकता है, क्योंकि इसने इस समझौते को स्वीकार कर लिया उसे प्राकृतिक दशा में लौट जाने की स्वतंत्रता नहीं हुई है। लॉक ने सामाजिक समझौते में व्यक्ति अपने कुछ अधिकारों की परित्याग करता है, अपने सभी अधिकारों का नहीं, कुछ अधिकारों का ही परित्याग करता है, सभी का नहीं। यह अधिकार है प्राकृतिक कानून की व्याख्या कर उसके उसे कार्य रूप देने तथा उल्लंघनकारी को दंड देने का अधिकार। वो अपना अधिकार किसी एक व्यक्ति को नहीं, समाज समुदाय को सौंपता है। इस समझौते के द्वारा प्राकृतिक अवस्था का क्या होता है, अंत होता है, न कि प्राकृतिक कानून का। इस समझौते से प्राकृतिक अवस्था का अंत होता है, प्राकृतिक कानून का नहीं। राज्य के अंतर्गत भी मानव प्राकृतिक कानून के अधीन उसी प्रकार रहता है जिस प्रकार के प्राकृतिक अवस्था में रहता है। यह एक ऐसा समझौता है जिसे प्रत्येक पीढ़ी को मानना चाहिए, क्योंकि जन्म से के समय कोई भी बालक किसी देश या सरकार के अधीन नहीं होता है। वह यह मानता है कि राज्य के प्रत्येक नागरिक के बच्चे सर्वथा स्वतंत्र रूप में पैदा होते हैं। इन्हें इस बात की पूरी स्वाधीनता है कि वे उसमें सम्मिलित होने या न होने की सहमति प्रदान करें, और यदि वे ऐसा नहीं करते हैं तो उसे राज्य से बाहर जाने पर वह अपनी पैतृक संपदा के संपत्ति के उत्तराधिकारी से वंचित हो जाएँगे।
देन हो गया हॉब्स और लॉक का जो समझौता था उसमें सामाजिक समझौता, उसमें तुलना। फ़र्स्ट कुछ उन दोनों की जो सामाजिक समझौता था लॉक और हॉब्स का, उसके कुछ समानताएँ हैं। दोनों के समझौते क्या है, सामाजिक हैं। दोनों के समझौते सरकार भाग नहीं लेते, दोनों के समझौते में सरकार भाग नहीं, दोनों के सामाजिक, दोनों के समझौते प्राकृतिक अवस्था के व्यक्तियों द्वारा संपन्न होते हैं। दोनों समझौतों द्वारा राज्य के देवी अधिकार की धारणा का खंडन करते हैं। अब अंतर है इसमें कुछ डिफरेंसेस हैं इन दोनों के समझौते में। हॉब्स का जो सामाजिक समझौता प्राकृतिक अवस्था में क्या था, स्वार्थी एकाकी व पार्श्विक जीवन बिताने वाले मनुष्यों द्वारा संपन्न हुआ है। दूसरी ओर लॉक का जो सामाजिक समझौता हुआ ऐसे व्यक्तियों द्वारा संपन्न हुआ जो कतिपय असुविधाओं के बावजूद एक सामाजिक जीवन सामाजिक जीवन बिताते थे। इसका था हॉब्स का कि स्वार्थी एकाकी व पार्श्विक जीवन बिताने वाले व्यक्तियों द्वारा संपन्न हुआ, जबकि लॉक का ये था कि ऐसे व्यक्तियों द्वारा संपन्न हुआ जो कतिपय असुविधाओं के बावजूद सामाजिक जीवन बिताते थे। हॉब्स के अनुसार प्राकृतिक अवस्था सतत संघर्ष से उत्पन्न अराजकता को दूर करने के लिए सामाजिक समझौते की आवश्यकता होती थी। लॉक के अनुसार ये था कि प्राकृतिक अवस्था में प्रमुखतः तीन असुविधाएँ थे। प्राकृतिक नियम स्पष्ट नहीं थे, प्राकृतिक नियमों की व्याख्या करने वाली तथा इन नियमों को लागू करने वाली सत्ता का अभाव था अथवा इन असुविधाओं को दूर करने के लिए समझौते करने का निश्चय हुआ। इन दोनों में यह था कि प्राकृतिक अवस्था हॉब्स ने प्राकृतिक अवस्था में क्या था, सतत संघर्ष से उत्पन्न अराजकता को दूर करने के लिए सामाजिक समझौते की आवश्यकता हुई। इसने कहा था कि जो प्राकृतिक अवस्था में क्या था, संघर्ष को संघर्ष उत्पन्न अराजकता को दूर करने के लिए सामाजिक समझौते की आवश्यकता हुई। लॉक का यह था कि इसमें तीन असुविधाएँ थी प्राकृतिक अवस्था में। प्राकृतिक नियम स्पष्ट नहीं थे, प्राकृतिक नियमों को व्याख्या करने वाली कोई संस्था नहीं थी या सत्ता नहीं थी, इन नियमों को लागू करने वाली कोई सत्ता नहीं थी। इन सुविधाओं को दूर करने के लिए सामाजिक समझौते का निश्चय किया गया। उसके बाद हो गया हॉब्स के अनुसार राज्य का निर्माण करने के लिए एक ही समझौता किया गया। लॉक के अनुसार दो प्रकार के समझौते हुए, पहला सामाजिक, दूसरा राजनीतिक। पहले समझौते द्वारा समाज की स्थापना हुई, दूसरे समझौते द्वारा राज्य की स्थापना। हॉब्स का ये था कि राज्य के निर्माण के लिए एक समझौता। लॉक ने कहा था कि दो, एक सामाजिक, दूसरा राजनीतिक। पहले समझौते समाज की स्थापना हुई, लॉक के अनुसार दूसरे द्वारा सरकार की स्थापना हुई। हॉब्स ने समझौते की धारणा द्वारा निरंकुश राजतंत्र का समर्थन किया, जबकि लॉक ने सीमित राजतंत्र का। इसने तो हॉब्स ने तो निरंकुश, इसने सीमित राजतंत्र का समर्थन किया। हॉब्स का समझौता जनता की उपेक्षा करता है, संप्रभु का पक्ष लेता है। दूसरी तरफ़ लॉक का समझौता अधिकांशतः जनता का पक्ष लेता है। यद्यपि इसमें सरकार शामिल नहीं होती, परंतु लॉक ने उसे प्राकृतिक कानून तथा व्यक्तियों के प्राकृतिक अधिकारों से मर्यादित तथा नियंत्रित रखा है। हॉब्स समझौते में जनता की क्या उपेक्षा करता है, संप्रभु का पक्ष लेता है। लॉक समझौता अधिकांशतः जनता के पक्ष में यद्यपि इसमें सरकार शामिल नहीं होती, परंतु लॉक ने उसे प्राकृतिक कानून और व्यक्तियों के प्राकृतिक अधिकारों से लोग मर्यादित तथा नियंत्रित रखा है।
लॉक का जो सामाजिक सामाजिक समझौते का सिद्धांत है, उसकी कुछ आलोचना भी है। लॉक ने बार बार मूल समझौता शब्द का प्रयोग किया, किंतु उसने कहीं भी स्पष्ट नहीं किया कि मूल समझौते से तात्पर्य क्या है। इसलिए वाहन तथा सिवाइन जैसे विद्वानों ने कहा कि लॉ के अनुसार दो समझौते होते हैं। प्रथम समझौते से प्राकृतिक अवस्था को समाप्त कर राज्य का निर्माण किया जाता है, दूसरे समझौते सरकार की स्थापना की जाती है। लॉ के सामाजिक लॉ के समझौता संबंधी विचार सुस्पष्ट तथा तर्कसंगत नहीं है। उसके समझौता समझौता संबंधी विचारों से कुछ विचारकों ने यह निष्कर्ष निकाला है कि समझौता समझौते दो हुई, जबकि वार्कर जैसे विद्वानों का मत है कि लॉ के अनुसार सिर्फ़ एक समझौता हुआ। लॉ का लॉक समझौते का आधार सहमति को बताता है, परंतु इतिहास में ऐसे भी राज्यों का उल्लेख है जो बल तथा शक्ति के आधार पर बने और नष्ट हुए हैं। लॉक ने एक और तो क्या कहा है कि जो समझौता हुए सर्वसम्मति के से संपन्न कराए हैं। दूसरी ओर बहुमत के शासन सिद्धांत का समर्थन करता है अतः लॉक के विचारों का विरोधाभास पाया जाता है। तो फ्रेंड्स, ये वीडियो हो गया जॉन लॉक का जो सामाजिक सिद्धांत है उसके बारे में, सामाजिक जॉन लॉक का सामाजिक समझौता, उसके जो मानव स्वभाव की व्याख्या, प्राकृतिक अवस्था, इन बिंदुओं के बीच राज्य की उत्पत्ति, इन बिंदुओं के बीच उसने इसकी सामाजिक समझौते की व्याख्या की है, उसकी विशेषताएँ और हॉब्स और जॉन लॉक का सामाजिक समझौता सिद्धांत के बीच क्या क्या समानताएँ असमानताएँ हैं और इसकी आलोचना के बारे में हो गया video. Thanks for watching this video. If you like this video please subscribe my channel and like, share and comment on this video.